क्वांतिते टीटीट चेप्टर नम्बर सिस्टंब गॉस्टेन नम्बर 142 टू कंजूकर्टिव इवन प्वाजिटिव इंटिजर शम आप दस्क्वार्स आफ विच अप व्च इज 1060 आर इस कोशेण मेट्टू कॉंजूगर्टिव इवैन पोजेटिव इंटीजर है जिनके स्कॉर के सम जो है वो 1060 दिया हुआ है तो हमें वो टू कॉंजूगर्टिव इवैन पोजेटिव इंटीजर फाइंड करना है तो सबसे पहले हम इसको लेत लिए हैं let required numbers be x and x plus 2 consecutive means lagataar तो इसलिए हम एक x लेंग और x plus 2 और उसमें भी event number इसलिए हम इसमें 2 add किया हुआ और according to question इनके जो square के sum में x और x plus 2 के whole square is equal to 1060 दिया हुआ इसमें हम a plus b ka whole square यूज़ करेंगे तो यह होगा x square plus 4x plus 4 is equal to 1060 इसमें हम 2x square plus 4x plus 4 minus 1060 इसमें हम 2x square plus 4x plus 4 minus 1060 इसमें हम 4 minus करेंगे तो होगा 1056 is equal to 0 और इसमें 2 common है तो हम 2 common लेने से होगा x square plus 2x minus 528 is equal to 0 और अब हम इसमें 528 का factor निकालेंगे या तो आप इससे पता कर लो कि कौन दो नंबर को multiply करने से 528 आएगा तो इन दोनों नंबर को अगर आप multiply करेंगे तो 528 आजाएगा तो इसको में से लेंगे x square plus 24x minus 22x minus 528 is equal to 0 implies that first two part में x common लेंगे तो या x plus 24 होगा और इसमें 22 कमन लेने से या x plus 24 is equal to 0 so implies that x plus 24 और या होगा x minus 22 is equal to 0 x plus 24 is equal to 0 और x minus 22 is equal to 0 so x is equal to minus 24 और x is equal to 22 according to question के आए कि x जो होगा वो positive integer होना चाहिए तो हम इसको लेनी सकते x equal to 24 तो हम x की बेलो या 22 लेंगे और x plus 2 is equal to 22 plus 2 so is equal to 24 तो या 22 और 24 जो होगा वो हमारा required number होगा so which is the required answer so option B is the correct answer